नमस्कार दोस्तों, kanoon ka darwaza चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी को जानकारी दे रहा हूं कि यदि आपके ज़मीन पर कोई व्यक्ति जबरन घर बना लेता है या फिर आपकी ज़मीन को ज़बरदस्ती जोत देता है, आपको डिस्पोजेज कर देता है, तो आपको तत्काल कौन सा उपाय करना चाहिए। दोस्तों, समाज में इस तरह की ढेर सारी घटनाएं घट रही है कि फर्जी पेपर के आधार पर कोई व्यक्ति आपको ज़बरदस्ती ज़मीन से बेदखल कर देता है, आपकी ज़मीन में घर बना लेता है, या फिर समाज के कुछ असामाजिक तत्व के लोग किसी ऐसे भूमिहीन व्यक्ति को चढ़ा बढ़ा करके आपके ज़मीन में जबरन उस उसका घर बनवा लेता है, देता है। तो आपको तत्काल कुछ न कुछ उपाय करनी चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसी परिस्थिति में चुप बैठे रह जाते हैं, डर जाते हैं और विचार करने में, निर्णय लेने में देरी कर देते हैं, तो वह व्यक्ति जिसने आपकी ज़मीन में ज़बरदस्ती घर बना लिया है, वह अंचल कार्यालय से मिलकर, तहसील कार्यालय से मिलकर आपकी ज़मीन का बंदोबस्ती परवाना प्राप्त कर सकता या वासगीत पर्चा आपके ज़मीन का बना सकता है। और आपने किसी प्रकार की सूचना प्रशासन में नहीं दिया है, इसलिए वह अगर एक महीना पहले आपके ज़मीन में घर बनाया है तो प्रशासन द्वारा जांच करा करके कुछ असामाजिक तत्वों की सहारा से बरसों पुराना कब्जावाड़ी घोषित करवा सकता है और आपकी ज़मीन का वासगीत पर्चा बनवा सकता है और आप तत्काल हाथ मलते रह जाएंगे, मुकदमाबाजी के चक्कर में फंस सकते हैं। या फिर यदि कोई व्यक्ति आपकी ज़मीन को ज़बरदस्ती जोत लेता है और आप चुप बैठे रहते हैं या फिर उसके विरुद्ध मुकदमा दायर करने में देरी करते हैं, तो इसका आपका विपक्षी नाजायज़ फ़ायदा उठा सकता है और जब उस पर आप civil मुकदमा दायर करेंगे तो वह बरसों पुराना कब्जाबाड़ी दिखा सकता है, जो कि आपको civil केस में भी काफ़ी महंगा पड़ सकता है। इसलिए अगर इस तरह की घटना आपके साथ हो जाती है तो आपको तत्काल कदम बढ़ाना चाहिए। अपने नज़दीकी थाना में जाकर के मुकदमा करें, उस अत्याचारी के विरुद्ध में, अतिक्रमणकारियों के विरुद्ध में आप मुकदमा दायर करें, अन्यथा वह न्यायालय में आपके खिलाफ अपने आप को शांतिपूर्ण कब्जे, कब्जाधारी बता सकता है, जिससे आपका मुकदमा कमज़ोर पड़ सकता है। आपके साथ इस तरह की भी घटना हो सकती है। आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि वह व्यक्ति थाना पुलिस को भी मिला सकता है। आप अगर उसके अगेंस्ट में थाना में आवेदन देंगे तो वह पुलिस को मिला सकता है और आपका केस वहीं दब जाएगा। इसके लिए आपको civil कोर्ट में आकर के उस अभियुक्तगण के विरुद्ध सीए मुकदमा दायर करना चाहिए, अर्थात कंप्लेन केस करना चाहिए। तो मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के न्यायालय में जब आप क्रिमिनल केस करेंगे तो आपके पास में यह प्रूफ रहेगा। जब civil बात चलेगा तो उस क्रिमिनल केस का सर्टिफाइड कॉपी उसमें आप लगा सकते हैं, उसे एग्जीबिट करा सकते हैं, जिससे यह प्रूफ होगा कि जो आपका विरोधी है वह गलत बोल रहा है, वह बरसों पूर्व से शांतिपूर्ण कब्जे में नहीं है, बल्कि उसने जबरन आपकी ज़मीन को कब्जा किए हुए है। इसलिए आपको तत्काल कानूनी उपाय अवश्य करनी चाहिए, न कि चुप बैठना चाहिए। चुप बैठना या डर जाना आपके लिए महंगा साबित हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस एपिसोड में बस इतना ही कहना चाहूँगा। फिर अगले कानूनी वीडियो का आप इंतज़ार करें। और अंत में आपसे कहना चाहूँगा कि यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। और यदि इस तरह की कानूनी सलाह आपको अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को लाइक अवश्य करें। धन्यवाद।